नमस्कार साथियों, वो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों, मैं डॉक्टर Durgesh Katara और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर grow vet man. साथियों, जो हीफर आज मैं आपको दिखाने वाला हूं और उसकी डिजीज़ के बारे में बताने वाला हूं, थोड़ा आपको भी ये आइडिया लगाना है स्क्रीन पर देखते हुए कि इस हीफर को क्या तकलीफ हो सकती है। साथियों, वीडियो को देखते देखते जब तक आप अपना माइंड नहीं लगाएंगे तब तक आप ये बेहतर नहीं जान पाएंगे कि जो रोग मैंने बताया उस रोग तक आप पहुंचे या नहीं पहुंचे। मेरा treatment आपके treatment जैसा इक्वल था या कुछ अलग था, या मैं उस रोग के टच में था या आपका आइडिया उसके टच में था। साथियों, जब तक इन सारी चीज़ों को माइंड में नहीं रखेंगे आप बेहतर इलाज नहीं कर पाएंगे अपने फील्ड में, क्योंकि साथियों आपको स्क्रीन पर जो वीडियो दिखाई दे रही है ऐसा डिजीज़ आपको अपने फील्ड में भी मिल सकता है। तो चलिए साथियों, इस हीफर से शुरू करते हैं कि इस हीफर के क्या परेशानी है। तो सबसे पहले साथियों, टेम्परेचर से भी शुरुआत होती है, पशु के लक्षणों से भी शुरुआत होती है और साथियों पशुपालक से बात करते हुए भी शुरुआत होती है। तो साथियों, ऑनर यानी पशु के मालिक का फोन आया था कि उनकी इस हीफर को कुछ परेशानी है और आंख को खोलने में दिक्कत हुई है और ये परेशानी एक दिन पहले से हुई है। उनको लगा कि उनकी इस buffalo ने किसी नुकीली चीज़ से अपनी आंख में चोट लगा, लगा ली है, जिसके कारण आंख नहीं खुल पा रही है। लेकिन साथियों, साथ-साथ इसके वो चारा भी नहीं खा रही है। तो साथियों, जब हम ओनर के घर पहुंचे तो हमने आंख को खोलने की भी कोशिश की और आंख को देखने की भी कोशिश की कि आंख से बहुत सारा कीचड़ भी आ रहा था और आंख खोलने के बावजूद भी खुल नहीं पा रही थी। तो अब आंख की कंडीशन भी देखेंगे कि आंख कितनी जख्मी हो चुकी है। जी हाँ साथियों, buffalo की जो आई है वो कितनी डैमेज हुई है, कितनी किसी नुकीली चीज़ से तो उसको कोई नुकसान नहीं हुआ है। और पशुपालक से भी जानने की कोशिश करते हैं आखिर क्या परेशानी है। पड़िया ने आज सुबह चारा नहीं खाया है ना।
नहीं खाया जी।
दूसरा, भौरा ऐंठ रही है, गर्दन को ऊपर कर रही है और आंख नहीं खोल पा रही है ना, यही समस्या और कोई समस्या है?
हाँ भौरा ऐंठ रही है। आँख ना खोल रही। और कोई समस्या नहीं।
ठीक है, बस। चलिए साथियों, अब इसका टेम्परेचर भी देखते हैं। जो इसका मेन हम टेम्परेचर पे डिपेंड रहते हैं कि पशु का टेम्परेचर कितना है। तो साथियों, जब तक टेम्परेचर आता है उसका जो समय होता है वो 40 सेकंड से 50 सेकंड तक, यानी 50 सेकंड तक उसे रखना चाहिए गुदा के अंदर, जिससे कि अच्छी तरह से टेम्परेचर आ सके। और साथियों, इसके जो लक्षण थे वो था आंख में कीचड़ आना, आंख का लालामी होना, गर्दन को ऊपर रखना और पशु मालिक का कहना था कि चारा नहीं खाना। जब तक टेम्परेचर आता है साथियों, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएं ताकि आने वाली सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। साथियों, किसी भी पशु का इलाज करने से पहले अच्छी तरीके से पशु की हिस्ट्री के बारे में जानना है। पशु के एक एक सिम्टम्स यानी उसके एक एक लक्षण को कैच करने के बाद जब आप उस निचोड़ तक पहुंचे साथियों कि आखिर इस पशु को क्या परेशानी है, फिर उसका इलाज करना है। साथियों, पशु बेजुबान होता है, इसका कभी भी हमें जल्दबाजी में इलाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जिसका इलाज कर रहे हैं यदि वो गलत कंडीशन से हो जाता है साथियों तो पशु की मृत्यु भी हो सकती है। इसलिए आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, सारे लक्षणों को कैच करते हुए पशु का इलाज करें। अब जो इसका टेम्परेचर आया है साथियों वो है 104.2। जी हाँ साथियों, 104.2। अब ये जिसके जो लक्षण हैं साथियों, टेम्परेचर भी है, आंख लालामी है, आंख से कीचड़ आ रहा है, गर्दन को ऊपर रख रही है। तो साथियों, ये जो परेशानी है ये वायरल infection भी हो सकता है, बैक्टीरियल infection भी हो सकता है साथियों। और जो आंख में प्रॉब्लम हुई है साथियों, वो eye flu bacterial infection के कारण भी हो सकती है। अब इसका इलाज क्या किया जाएगा साथियों, इस पर गौर करने वाली बात है। तो इसके इलाज जो किया गया साथियों वो था पीपीएफ, डिस्टिल वाटर में घोलकर के साथियों इंट्रामस्कुलर फोर्टी लाख में पशु की गर्दन पर लगाया गया। फिफ्टीन एम एल सी पी एम पशु की गर्दन पर लगाया गया और टेन एम एल निमसुलाइड पैरासीटामोल पशु की गर्दन पर लगाया गया। और साथियों, आंख के लिए जो treatment किया गया वो किया गया ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन। जी हाँ साथियों, दिन में कम से कम तीन से चार बार इस हीफर की आंख में ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन डाला गया और प्रेजेंट कंडीशन पर भी डाला गया था साथियों। और इसके बाद में जो बेहतरीन रिजल्ट मिले साथियों, वो बिल्कुल देखने लायक थे, बिल्कुल अचंभित करने लायक थे साथियों। और आपसे हम इस चीज़ के रिजल्ट की, उन्हीं पशुपालक की जुबानी आपको इनके रिजल्ट के बारे में बताएंगे साथियों। जैसा कि मैंने बताया साथियों, यदि हमारा treatment पशु के रोग के अकॉर्डिंग होता है साथियों, तो पशु आपका बिल्कुल 12 आवर्स से लेकर के 24 आवर्स के बीच में बिल्कुल फिट हो जाता है। यदि उसका treatment साथियों सही कंडीशन से या सही डायग्नोसिस नहीं करते हुए या डिजीज़ के अकॉर्डिंग न हो साथियों, तो वही बीमारी बढ़ती जाती है और आपके पशु को कोई भी रिलीफ नहीं हो पाता है। लेकिन साथियों, इस हीफर को जो रिजल्ट मिला वो काफ़ी देखने वाला था और आप ये समझ चुके हैं साथियों कि इसका जो treatment किया गया वो बिल्कुल डिजीज़ के अकॉर्डिंग था और इसको क्या बीमारी थी ये भी आप बेहतर जान चुके हैं। और अब चलिए साथियों, थोड़ा जानते हैं पशुपालक से भी कि उनको इस treatment के बाद में कितना रिलीफ मिला। चलिए साथियों, देखिए मेरे साथियों, वो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों, ये वही पड़िया है जिसका आंख में फ्लू था और इसे आज इलाज किए हुए दो ही दिन हुए हैं और दो दिन में इसकी आंख भी बिल्कुल फिट हुई है और इसका बुखार भी सही हुआ है। इसके बारे में जानते हैं थोड़ा पशुपालक से कि उन्हें इस treatment से कितना आराम मिला था और कितना नहीं। आपका नाम क्या है?
भूरी सिंह।
भूरी सिंह। उस दिन आपकी ये पड़िया चारा भी नहीं खा रही थी बिल्कुल, और आंख बिल्कुल बंद थी, आंख में से पानी आ रहा था।
नहीं खा रही थी। बिल पानी, हाँ जी, पानी आ रहा था।
जो इसका इलाज हुआ था उससे इसको कितना आराम मिल गया था?
इससे सौ परसेंट आराम मिला जी मेरे को।
सौ परसेंट आराम, यानी दूसरे दिन ये बिल्कुल फिट हो गई थी।
बिल, बिल्कुल फिट हो गई।
तो आज तो इसमें treatment करने की कोई ज़रूरत नहीं है ना?
और कोई ज़रूरत ना है जी।
बिल्कुल फिट है एकदम, है?
हाँ जी।
बिल्कुल ठीक। आप इलाज से संतुष्ट हैं?
संतुष्ट हैं जी हम तो बिल्कुल संतुष्ट हैं जी हम।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल संतुष्ट हैं, ठीक है। साथियों, इसका जो treatment किया गया था वो लगातार दो दिन किया गया था और साथियों, दो दिन ही इसके आंख में दवा डाली गई थी और आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं साथियों, इसकी अब जो आंख है वो बिल्कुल फिट हो चुकी है और ये जो हीफर है ये भी बिल्कुल स्वस्थ हो चुकी है। तो दो दिन इसका जो treatment किया गया था वो साथियों, पेंसिलिन, सीपीएम, निमेसुलाइड, पैरासीटामोल, ये तीन इंजेक्शन साथियों इसे लगातार दो दिन लगाए गए थे। और साथ साथ आंख में ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन ये दवा भी डाली गई थी साथियों। और दो दिन के बाद में जो तीसरे दिन जो रिजल्ट मिला था साथियों वो आपके सामने था। और पशु मालिक, जी हाँ साथियों, हीफर के ऑनर ने भी इसे कितना अच्छा बताया, ये आपके सामने स्पष्ट हो चुका है। धन्यवाद।